पिधंपूर सेक्टर 3 सागोर मुख्य मार्ग का कारिय पिछले 8 माह से बन चल रहा है। सुत्रों के अनुसार कुछ तकनी की कम्यों के चलते ये काम रुका हुआ है। काम शुरू किया गया था जब रोड के दोनों साइट को खुदा गया था जो अभी तक वैसे ही इस्तिती में पड़ा है। सड़क खराब होने के चलते इस मार्ग पर कई दूर घटनाए होती रहती है। सड़क को लेकर कॉंग्रेस पारसत कमल गुर्जर ने विरोध जताया और मार्ग का निर्मान कार्य जल्द शुरू कराने की मांग की गई। कई बार नगरपालिका को बोल चुके हैं पर नगरपालिका का इस और कोई ध्यान नहीं है। जल्दी काम शुरू नहीं होने पर शहर कॉंग्रेस द्वारा उग्र आंदुलन करने की चेतावनी दी। पिथमपूर से संजे सौनगराक रिपोर्ट हाथ से होते रहते हैं अभी कुछ दिन पहले एक इस्प्रेंट वा एक बालक्त की मुर्टी हो गई और आया दिन कुछ में कुछ हाथ से होते रहते हैं नगरपाली का कि कल परिशत की बेठक थी वहाँ भी बात की तो हर बार सीमों की तरफ से आस्वासम दिया जाता है दो दिन में चालू करवा देंगे तिन दिन में चालू करवा देते हैं लेकिन चालू नहीं होता है रोड हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना बुलें